Hello friends, welcome back to GK Prince Academy. तो आज है पाँच अप्रैल और पाँच अप्रैल के ntpc gk का पेपर जो है फर्स्ट शिफ्ट का समाप्त हो चुका है। तो उसके जितने भी क्वेश्चन जीके के मिले हैं वो सारे इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे, देखेंगे किस तरीके से आज क्वेश्चन पूछे गए, ठीक है। और अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो आप लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर इसका पीडीएफ मिल जाएगा। तो फर्स्ट शिफ्ट के लगभग थर्टी फाइव प्लस क्वेश्चन है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और फेज़ सेवन का भी एग्जाम होगा, ठीक है। फेज़ सिक्स अभी चल रहा है, ये आज तीसरा दिन है इसका, फेज सिक्स का पाँच अप्रैल। इसके बाद जो है आठ अप्रैल तक ये फेज़ सिक्स होगा, इसके बाद फेज़ सेवन का भी पेपर होगा। और फेज़ फाइव का एक हज़ार प्लस वीडियो मैंने बनाया हुआ है, तो उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप लोग उसको भी देखिएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन जो है रिपीट हो रहे हैं। तो चलिए आइए देखते हैं आज किस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए, ठीक है। और स्टार्ट करने से पहले अगर सेशन पसंद आए तो लाइक और शेयर तथा सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो आज के फर्स्ट शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया था कि पृथ्वी का सबसे निकटतम तारा कौन सा है, ठीक है। तो वो है सूर्य। और अगर सूर्य के अलावा देखा जाए तो प्रॉक्सिमा सेंचुरी है, जो कि सबसे निकटतम तारा पृथ्वी का है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, दादरा नगर हवेली की राजधानी का नाम पूछा गया था, सिलवास पड़ता है इसका राजधानी, ठीक है। पांडिचेरी का नृत्य पूछा गया था कौन सा है, तो गराड़ी नृत्य जो है लोक प्रसिद्ध है पांडिचेरी का। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, सोवियत संघ द्वारा उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में सर्वप्रथम भेजा गया उपग्रह का नाम क्या, तो स्पुतनिक फर्स्ट जो है उसका नाम पड़ता है, जो कि सोवियत संघ द्वारा उन्नीस सौ सत्तावन में सर्वप्रथम भेजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, पौधों में जल का परिवहन किस के माध्यम से होता है, तो जाइलम के माध्यम से होता है। यहाँ पे जाइलम होगा, ठीक है। जाइलम के माध्यम से पौधों में जल का परिवहन किया जाता है या होता है, तो आंसर इसका जाइलम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं किस तरीके से पूछा गया, तो मगध की राजधानी पूछी गई थी, कहाँ है, तो मगध की राजधानी पाटलिपुत्र हुआ करती थी, जो कि वर्तमान में राजगीर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, आधुनिक विज्ञान के जनक का नाम, तो गैलीलियो गैलीली को आधुनिक विज्ञान का जनक माना जाता है। रेड क्रॉस के संस्थापक का नाम पूछा गया था, तो Jean Henri Dunant Red Cross के संस्थापक का नाम है। विश्व रेड क्रॉस दिवस हर वर्ष आठ मई को मनाया जाता है, ठीक है। इन्हीं का जन्मदिवस है, इन्हीं के जन्मदिवस के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, जनसंख्या की दृष्टि से भारत में तीसरा राज्य कौन सा है, तो बिहार जो है जनसंख्या की दृष्टि से भारत में तीसरा राज्य है। प्रथम राज्य की बात करें तो यूपी आता है, उत्तर प्रदेश आता है। द्वितीय राज्य है महाराष्ट्र, जो कि जनसंख्या की दृष्टि से रखता है स्थान, और तृतीय राज्य आता है पश्चिम बंगाल, ठीक है। तो ये आप लोग सॉरी तृतीय राज्य जो आता है वो बिहार आता है, चौथा राज्य आता है वो पश्चिम बंगाल आता है। तो क्वेश्चन आया था कि जनसंख्या की दृष्टि से भारत में तीसरा राज्य कौन सा है, तो वो हो जाएगा बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि एलईडी बल्ब किस योजना के तहत प्रदान किया जाता है, तो एलईडी बल्ब जो है प्रधानमंत्री ग्रामीण उजाला योजना के तहत प्रदान किया जाता है। अब यह इस तरीके से क्वेश्चन शायद पूछा गया था कि प्रधानमंत्री ग्रामीण उजाला योजना किससे संबंधित है, तो ये एलईडी बल्ब से संबंधित है, ठीक है। इसमें मुफ्त गरीबों को एलईडी बल्ब प्रदान किया जाता है, ग्रामीणों को।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो आया था कि डी ओ एस का फुल फॉर्म पूछा गया था, ठीक है। तो डी ओ एस का फुल फॉर्म बनता है disk operating system. Next question आया था आर डी रैम का फुल फॉर्म, तो Rambus dynamic random access memory बनता है आर डी रैम का फुल फॉर्म, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था अशोक का कलिंग युद्ध किस शिलालेख में मिलता है? तो ये तेरहवां शिलालेख में अशोक का कलिंग युद्ध मिलता है। इंदिरा सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो नर्मदा नदी पर स्थित है और यह मध्य प्रदेश के खंडवा जिला में पड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था वंदे मातरम पत्रिका के संपादक कौन है? तो श्री अरविंद जो है वह वंदे मातरम पत्रिका के संपादक हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि पाकिस्तान की मांग सर्वप्रथम कब किया गया था? तो 1930 ईस्वी में किया गया था मोहम्मद इकबाल द्वारा। पटाखा किस देश की मुद्रा है? तो यह मकाऊ देश की मुद्रा है पटाखा, ठीक है। मुरलेन राष्ट्रीय उद्यान पूछा गया था किस राज्य में स्थित है? तो मिजोरम राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था लोकसभा के प्रथम प्रोटेम स्पीकर का नाम, तो गणेश वासुदेव मावलंकर है, लोकसभा के प्रथम प्रोटेम स्पीकर बने थे, ठीक है। ओरिजिन ऑफ स्पीसीज ये पुस्तक का नाम है, इसके लेखक का नाम पूछा गया तो चार्ल्स डार्विन इसके लेखक हैं, बहुत फेमस बुक है इनकी। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था एक करंट अफेयर से कि कोविड नाइन्टीन का पहला वैक्सीन किस देश ने तैयार किया था? तो रूस जो है सर्वप्रथम देश बना था जो कि कोविड नाइन्टीन के वैक्सीन का इसने पंजीकरण कराया था। प्रधानमंत्री जन धन योजना का शुरुआत कब हुआ? तो 28 अगस्त 2014 को प्रधानमंत्री मोदी द्वारा स्टार्ट किया गया था। हिमालय पर्वत किस राज्य में स्थित है? देखिए उसमें चार ऑप्शन दिए गए थे, चारों ऑप्शन में एक राज्य इसमें से दिए गए थे जहाँ पे हिमालय पर्वत स्थित है, बाकी चार तीन जो है अलग राज्य थे। तो देखिए हिमालय पर्वत जो है वो जम्मू कश्मीर राज्य में है, उत्तराखंड में है, हिमाचल प्रदेश में है, सिक्किम में है, असम में है और अरुणाचल प्रदेश है। तो इतने राज्यों में जो है हिमालय पर्वत स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि पर्वतों पर किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो पर्वतीय वन पाया जाता है पर्वतों पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था सिक्किम में सटा हुआ, सिक्किम से सटा हुआ राज्य का नाम क्या है? तो सिक्किम से एकमात्र राज्य सटा हुआ है जिसका नाम है पश्चिम बंगाल। आंसर इसका पश्चिम बंगाल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था राष्ट्रीय जलमार्ग दो जो है किसको जोड़ता है? तो ये धुबरी से सदिया तक बना हुआ है और यह असम में स्थित है, ठीक है। तो धुबरी को सदिया से जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आयुष्मान भारत योजना में कितनी राशि प्रदान की जाती है? तो यह हर साल जो है पाँच लाख रुपए सालाना प्रदान किया जाता है, ठीक है। तो इसमें आंसर हो जाएगा पाँच लाख रुपए। वीडियो का फुल फॉर्म पूछा गया था तो विजुअल डिस्प्ले यूनिट होता है इसका फुल फॉर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था सरकारिया समिति किससे संबंधित है, ठीक है। तो ये जो है केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित है, ये उन्नीस सौ तिरासी में गठित किया गया था। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया, रिपीटेड क्वेश्चन है, इसके पहले भी पूछा जा चुका है। यूएनईपी कार्यालय का प्रमुख और सहायक महासचिव वर्तमान में कौन है? तो उनका नाम है सत्य एस त्रिपाठी, जो कि एक भारतीय हैं। तो इस तरीके से इसका क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। एक क्वेश्चन आया था पृथ्वी पर सबसे बड़ी काल्पनिक रेखा कौन सी है? तो वो है विषुवत रेखा या फिर भूमध्य रेखा उसे कहा जाता है।
अगला क्वेश्चन पूछा गया था सामान्य रक्तचाप का ताप, वो पूछा गया था कि इसका मान क्या होता है, तो इसका मान जो होता है एक सौ बीस से एक सौ, एक सौ बीस से अस्सी सिस्टोलिक होता है सामान्य रक्तचाप का मान। यूएनओ के पार्ट जो है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय जो है ये द हेग में पड़ता है। बाकी इसके देखिए यूएनओ के छः पार्ट हैं, ठीक है, छः संघ हैं और उनमें से एक अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय भी होता है जिसका मुख्यालय द हेग में है। बाकी अन्य जितने भी पांच हैं उनका मुख्यालय जो है न्यूयॉर्क में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था भारत और इंग्लैंड के बीच हुए हाल ही में टेस्ट सीरीज में मैन ऑफ द सीरीज किसे चुना गया? तो जॉनी बेयरस्टो को चुना गया था। आंसर इसका जॉनी बेयरस्टो हो जाएगा। तो इस तरीके से आज के क्वेश्चन पूछे गए, लगभग पैंतीस प्लस क्वेश्चन थे जो कि मॉडरेट कहा जा सकता है क्वेश्चन को, ठीक है। और अगर सेशन पसंद आया तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं शाम को, अगर कोई और नया क्वेश्चन मिलता है इसको भी मैं शाम को लेकर आऊँगा, ठीक है। तब तक के लिए थैंक यू.